नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पुलवामा आतंकी हमले में पाकिस्तान का हाथ होने के भारत के दावों को पड़ोसी मुल्क के इमरान खान की सरकार में मंत्री फवाद चौधरी ने पुष्टि कर दी है। पाकिस्तान के मंत्री फवाद चौधरी ने कबूल किया है कि पुलवामा आतंकी हमले में उसका हाथ था। इसके बाद केंद्रीय मंत्री बीके सिंह ने कहा है कि पाकिस्तान को एफएटीएफ में ब्लैकलिस्ट करने की जरूरत है। बता दें कि पाकिस्तान में इमरान खान की सरकार में मंत्री फवाद चौधरी ने संसद में कबूल किया है कि पुलवामा आतंकी हमला इमरान खान सरकार की बड़ी कामयाबी है या पाकिस्तान की बड़ी उपलब्धि है। इंडियन गैस ने अपने गैस उपभोक्ताओं के लिए नया नंबर सतहत्तर अठारह पंचानवे पचपन पचपन जारी किया है। इस नंबर का प्रयोग झारखंड सहित पूरे देश के उपभोक्ता एसएमएस के जरिए गैस बुकिंग के लिए कर सकेंगे। बता दें कि इसका ट्रायल शुरू कर दिया गया है। 1 नवंबर से नया नंबर ही काम करेगा। इंटर संपूरक परीक्षा प्रवेश पत्र आज से, जबकि मैट्रिक का प्रवेश पत्र 1 नवंबर से डाउनलोड होगा। इंटरमीडिएट संपूरक परीक्षा 2020 के परीक्षार्थियों का प्रवेश पत्र 30 अक्टूबर से डाउनलोड होगा, जबकि मैट्रिक के परीक्षार्थियों का प्रवेश पत्र 1 नवंबर से डाउनलोड होगा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा इस संबंध में जारी निर्देश में कहा गया है कि संबंधित स्कूल कॉलेज के प्राचार्य प्रवेश पत्र डाउनलोड कर परीक्षार्थियों को उपलब्ध कराएंगे। बता दें कि प्रवेश पत्र jac website W W W dot jac dot Jharkhand dot G O V dot in से डाउनलोड किया जा सकता है। रांची रोजगार मेला। रांची जिला प्रशासन ने अपना टाइम और स्वनीति इनिशिएटिव के साथ मिलकर मंगलवार से रांची रोजगार मेला 2020 की शुरुआत की है। इसके तहत छियासठ क्षेत्रों में करीब 2000 जॉब की लिस्ट की गई है। 12 अक्टूबर को ही जिला प्रशासन और अपना टाइम के बीच एमओयू हो चुका है। बता दें कि अपना टाइम टीम ने बताया कि मेले के पहले दिन ही करीब 6000 लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। उम्मीदवार ऐप को इस लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। राज्य के विवि शिक्षकों को प्रोन्नति देने का मामला अब तक फंसा ही हुआ है। राज्यपाल सह कुलाधिपति द्रौपदी मुर्मू ने कई बार विवि शिक्षकों को प्रोन्नति देने के लिए उच्च शिक्षा विभाग व झारखंड लोक सेवा आयोग को निर्देश दिया, लेकिन अब तक मामला जस की तस है। एक तरफ जहां झारखंड लोक सेवा आयोग ने शिक्षकों को वैसे प्रोन्नति देने का निर्णय जुलाई 2020 में ही दे देने की बात कही थी, जिसमें फिलहाल कोई अड़चन नहीं है, लेकिन चार माह बाद भी प्रोन्नति नहीं दी जा सकी। झारखंड में सत्ताईस सौ चौदह संक्रमित होम आइसोलेशन में। राज्य सरकार द्वारा होम आइसोलेशन में रहकर इलाज कराने की अनुमति मिलने के बाद ज़्यादातर संक्रमित घर में रहकर ही इलाज कराना पसंद कर रहे हैं। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग के माने तो सत्ताईस सौ चौदह संक्रमित होम आइसोलेशन में हैं। होम आइसोलेशन में रहकर इलाज कराने वाले में सबसे ज़्यादा संख्या में रांची जिला के हैं। रांची जिला से ग्यारह सौ सतहत्तर संक्रमित होम आइसोलेशन में हैं।
शिक्षा मंत्री की स्थिति बेहतर। चेन्नई के Mahatma Gandhi medical college and research institute अस्पताल में भर्ती कोरोना संक्रमित शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की स्थिति पहले से बेहतर है। एमको मशीन पर वह होश में हैं। लंग्स ट्रांसप्लांट विशेषज्ञ व चेस्ट मेडिसिन विभाग के क्लिनिक डायरेक्टर डॉक्टर अपार जिंदल ने बताया कि मंत्री जी पहले से ठीक हैं। उनको खाना खिलाया जा रहा है, बेड पर बिठाया जा रहा है, गला में पाइप डाला गया है, इस कारण वह बोल तो नहीं पा रहे हैं। डॉक्टर जिंदल ने बताया कि फेफड़ा का हल्का व्यायाम कराया जा रहा है। धान में बीमारियों का आकलन कर किसानों को मिलेगा मुआवजा। मंत्री। झारखंड में देवघर, गोड्डा और दुमका क्षेत्र में धान में ब्राउन प्लांट हाम्पर नाम कीट के प्रकोप की खबरों को लेकर कृषि विभाग सक्रिय हो गया है। इस संबंध में कृषि मंत्री बादल ने विभाग के पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि सभी किसान मित्रों एवं पंचायत स्तर के कृषि पदाधिकारियों से किसानों के नुकसान का आकलन कर रिपोर्ट तैयार कराएँ और जिन किसानों को इस बीमारी से नुकसान हुआ है उन्हें मुआवजा दिया जाए। बत्तीस फीसदी अभिभावक घर पर बच्चों को नहीं पढ़ाते। सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले अपने बच्चों की घर पर होने वाली पढ़ाई भगवान भरोसे है। झारखंड के करीब बत्तीस फीसदी अभिभावक सरकारी स्कूल के बच्चों को घर पर नहीं पढ़ाते हैं। यही नहीं, वे पढ़ाई में किसी भी तरह की उनकी मदद नहीं करते हैं। ये बच्चे खुद से अथवा किसी अन्य माध्यम से घर पर पढ़ाई करते हैं। बता दें कि इसका खुलासा असर 2020 में हुआ है। रिपोर्ट बुधवार को जारी किया गया। प्राइवेट स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के अभिभावकों का भी हाल इससे जुदा नहीं है। बता दें कि प्राइवेट स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के करीब इक्कीस फीसदी अभिभावक घर पर उनकी पढ़ाई में मदद नहीं करते। मड़ुआ की फसल को झारखंड सरकार बेचेगी। झारखंड की पहचान मड़ुआ जैसे पारंपरिक पौष्टिक अनाज को दोबारा प्रचालन में लाने की कवायद शुरू कर दी गई है। राज्य सरकार झारखंड ट्राइबल डेवलपमेंट सोसाइटी के माध्यम से इसकी बिक्री करेगी। बता दें कि आने वाले दिनों में सरकारी स्तर पर मड़ुआ की पैकिंग होगी और किसान समूह को कंपनी के रूप में स्थापित कर मड़ुआ से बनी सामग्री, आटा, बिस्कुट, केक की बिक्री के लिए प्रेरित किया जाएगा। झारखंड में तीन सौ पंचानवे नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से अठहत्तर, बोकारो उनचालीस, देवघर तीस, धनबाद पचास, दुमका बारह, पूर्वी सिंहभूम इकसठ, गढ़वा पंद्रह, गिरिडीह तीन, गोड्डा तीन, गुमला छः, हजारीबाग सात, जामताड़ा चार, खूंटी दो, कोडरमा एक, लातेहार आठ, लोहरदगा अठारह, पाकुड़ तीन, पलामू चार, रामगढ़ दस, साहेबगंज दो, सरायकेला चौदह, सिमडेगा एक, पश्चिमी सिंहभूम से चौबीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख नौ सौ चौंसठ है, जबकि चौरानवे हज़ार सात सौ सतासी लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ तिरासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या अस्सी लाख अठासी हज़ार छियालीस है, जबकि तिहत्तर लाख इकहत्तर हज़ार आठ सौ अंठानवे लोग स्वस्थ हुए और एक लाख इक्कीस हज़ार एक सौ इकतीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस अड़तालीस हज़ार सात सौ बासठ मिले हैं, जबकि संतावन हज़ार आठ सौ उनसठ लोग स्वस्थ हुए। भारत में एक्टिव केस पाँच लाख तिरानवे हज़ार छः सौ सत्रह है, जबकि झारखंड में एक्टिव केस बावन सौ चौरानवे बचे हैं।
राज्यपाल ने विश्वविद्यालयों में रिक्त पदों को शीघ्र भरने के दिए निर्देश। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने विश्वविद्यालयों में शिक्षकों की लंबित नियुक्ति प्रक्रिया शीघ्र पूरी करने के निर्देश विश्वविद्यालयों और झारखंड लोक सेवा आयोग को दिए हैं। साथ ही शिक्षकों की प्रोन्नति प्रक्रिया का शीघ्र निष्पादन करने को कहा है। उन्होंने इसके लिए विश्वविद्यालय और झारखंड लोक सेवा आयोग को तत्परता एवं सहयोगात्मक भावना के साथ कार्य करने के निर्देश दिए हैं। रांची रिम्स परिसर में जगह जगह पुलिस तैनात। रिम्स में आए दिन मरीज के स्वजन और जूनियर डॉक्टर के बीच मारपीट की घटना पर अब प्रबंधन ने एक नया कदम उठाया है। सदर डीएसपी के साथ रिम्स की प्रभारी निदेशक डॉक्टर मंजू गाड़ी बैठक के बाद परिसर में जगह जगह पुलिस और सैप जवानों की तैनाती कर दी गई है। हैवी लाइसेंस की प्रक्रिया कठिन होने से लाखों ट्रक चालक बेरोजगार। मजदूर संघ उपाध्यक्ष। भारतीय जनता मजदूर संघ वरीय प्रदेश उपाध्यक्ष सुनील कुमार सिंह ने गुरुवार को आयोजित प्रेस वार्ता में कहा कि एक ओर सफर के दौरान व शहर में लाइसेंस व अन्य पेपरों की जांच के लिए सघन अभियान चलाया जाता है। पेपर की कमी पाए जाने पर ट्रक चालकों व मोटर मालिकों से काफ़ी मोटी रकम वसूली जाती है। वहीं दूसरी ओर ओरिजिनल हैवी लाइसेंस नई व रिन्यूअल बनाने के लिए काफ़ी कठिन प्रक्रिया की दौर से गुजरना पड़ता है। इसके कारण राज्यों के लाखों ट्रक चालक बेरोजगार घर बैठे हैं। राष्ट्रीय एकता दिवस पर स्कूली बच्चे लेंगे क्विज प्रतियोगिता में हिस्सा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा राष्ट्रीय एकता दिवस पर क्विज प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन पर 10 नवंबर तक विद्यालयों के छात्रों के लिए my G O V dot in portal पर knowledge, tradition, practice and heritage of India विषय पर क्विज प्रतियोगिता हो रही है। बता दें कि विभाग ने सभी उपायुक्त और जिला शिक्षा अधीक्षक को निर्देशित दिया है कि अधिक से अधिक विद्यार्थियों को इस कार्यक्रम के माध्यम से जोड़े। मोबाइल या प्रज्ञा केंद्र से करें आवेदन, हाई कोर्ट में मुफ्त में चलेगा मुकदमा। अगर आपको हाई कोर्ट में नोटिस मिला है या फिर कोई मुकदमा दाखिल करना है तो आप अपने घर से ही ऐसा कर सकते हैं। बता दें कि स्मार्टफोन या लैपटॉप है तो विधिक सेवा पोर्टल से अपना आवेदन दे सकते हैं। यदि आपके पास मोबाइल या लैपटॉप ना हो तो आप नज़दीकी प्रज्ञा केंद्र में जाकर आवेदन दे सकते हैं। बता दें कि विधिक सेवा पोर्टल पर आवेदन देने के बाद आपको तुरंत मुफ्त में अधिवक्ता मिल जाएगा जो आपका मुकदमा लड़ेगा। राज्य के लोगों को मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करने के लिए Jharkhand high court legal service committee ने इस तरह का प्रावधान किया है। खूंटी सहित जिले में दो जगहों पर खुलेगा प्लास मार्ट। उपायुक्त रिलायंस मार्ट और मार्ट की तर्ज पर खूंटी जिला मुख्यालय सहित दो जगहों पर प्लास मार्ट खोले जाएंगे। इसमें महिलाएं स्वयं सहायता समूह और जेएसपीएलपीएस द्वारा उत्पादित वस्तुओं की बिक्री होगी। बता दें कि पहला मार्ट खूंटी और दूसरा मार्ट तोरपा या कर्रा में खोला जाएगा।
योजनाओं का लाभ ग्रामीणों को मिले, पलामू उपायुक्त। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने कहा है कि योजनाओं का लाभ ग्रामीणों को मिले, इसमें किसी तरह के कोताही नहीं बरते, प्रखंड से किसी तरह की शिकायत नहीं मिलनी चाहिए, कार्यों में लापरवाही नहीं चलेगी, गुणवत्तापूर्ण कार्य करें, गुणवत्ता के साथ कोई समझौता नहीं होगी, आमजनों की समस्याओं का निदान हो, सभी को इसका ध्यान रखना है। छात्रवृत्ति के लिए 31 अक्टूबर तक करें आवेदन। केंद्रीय अल्पसंख्यक मंत्रालय की तीन छात्रवृत्ति योजनाओं के लिए एससी, एसटी और ओबीसी अल्पसंख्यक कल्याण विभाग द्वारा 31 अक्टूबर तक आवेदन आमंत्रित किया गया है। इच्छुक समय रहते आवेदन कर दे ताकि उन्हें इसका लाभ मिल सके। बता दें कि ये जानकारी डीसी कुलदीप चौधरी ने गुरुवार को दी है। देवघर से 16 साइबर अपराधी गिरफ्तार। देवघर एसपी अश्विनी कुमार सिन्हा को गुप्त सूचना मिली थी कि सारठ, मधुपुर, पाथरोल, मार्गोमुंडा क्षेत्र में साइबर अपराधी सक्रिय हो गए हैं। सूचना के आधार पर साइबर पुलिस की दो टीम का गठन कर छापेमारी कराई गई, जिसमें कुल 16 साइबर अपराधी को गिरफ्तार किया गया है। सीआईडी ने की गुमला में हत्या और दुमका में सामूहिक दुष्कर्म की जांच शुरू। अपराध अनुसंधान विभाग ने दुमका के रामगढ़ में पांचवी कक्षा की छात्रा के साथ गैंगरेप के बाद हत्या और गुमला के घाघरा में भाई बहन के अपहरण के बाद हुई हत्या मामले की जांच गुरुवार को शुरू कर दी है। सीआईडी मुख्यालय सूत्रों ने बताया कि एडीजी अनिल पाल्टा के आदेश पर डीएसपी स्तर के अधिकारी के नेतृत्व में जांच टीम गठित की गई है। गुरुवार को जिला के एसपी के साथ मिलकर सीआईडी की जांच टीम ने अनुसंधान प्रारंभ कर दिया है। झामुमो के डीएनए में ही है गुंडागर्दी, रघुवर दास। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने झारखंड मुक्ति मोर्चा को झारखंड मुद्रा मोर्चन पार्टी कहते हुए कहा कि जगह जगह गाड़ी रोककर रंगदारी वसूलना, खनिज संपदा की अवैध उत्खनन कर अपना खजाना भरना झारखंड मुक्ति मोर्चा का चरित्र है। रघुवर दास गुरुवार को मसलिया में आयोजित जन चौपाल को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने वर्तमान मुख्यमंत्री को ठग मुख्यमंत्री कहते हुए कहा कि झामुमो के डीएनए में ही गुंडागर्दी है, यह पार्टी गुंडा एवं लफंगों की है। यहाँ बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह। उन्होंने कहा कि रांची, बरहेट तथा दुमका जिला के रामगढ़ में स्कूली बच्चों के साथ बलात्कारी घटना का होना सरकार के निकम्मेपन की सबूत है। झारखंड में खुलेगा एनसीसी का नेवल यूनिट। Ncc jharkhand में एनसीसी नेवल यूनिट शुरू करेगा ताकि यहाँ के बच्चे इसमें ट्रेनिंग लेकर देश की नेवी में अपना योगदान दे सके। राज्य में पहले से ही एयरफोर्स की एक यूनिट चालू है, जिससे कई एनसीसी के कार्यकर्ता जुड़कर सफलतापूर्वक देश की एयरफोर्स में भी सम्मिलित हुए हैं। इसकी जानकारी मेजर जनरल सह झारखंड बिहार के एडीजी एनसीसी इंद्र बालन ने दी है। वे गुरुवार को अपने पहले झारखंड दौरे पर रांची पहुंचे। इस दौरान उन्होंने राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। उन्होंने राज्यपाल को राज्य की तरफ से की जा रही गतिविधियों की जानकारी दी।
शहीद के स्वजनों के साथ है झारखंड सरकार, मंत्री। राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख गुरुवार की शाम चोरिया गांव आकर शहीद अभिषेक कुमार साहू के स्वजनों से मुलाकात की। शहीद की मां काती देवी, दादी, चाचा, भाई, बहन आरती देवी से मिलकर उन्हें ढांढस बढ़ाया। उन्होंने कहा कि झारखंड सरकार इस दुख की घड़ी में शहीद के स्वजनों के साथ है। सरकार की ओर से स्वजनों को हर संभव मदद दिलाई जाएगी। कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं के रजिस्ट्रेशन में स्कूल आ सकेंगे छात्र छात्रा। राज्य के सरकारी स्कूलों में नौवीं और ग्यारहवीं के रजिस्ट्रेशन के लिए छात्र छात्रा स्कूल आ सकेंगे। आपदा प्रबंधन विभाग ने इसकी अनुमति दे दी है। झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से 7 अक्टूबर से ही रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है, जो 4 नवंबर तक बिना विलंब शुल्क के ही ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया जाना है। बता दें कि विलंब शुल्क के साथ 6 से 12 नवंबर तक रजिस्ट्रेशन हो सकेगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.